एक चीज़ जो आपने बड़ी आसानी से कर ली थी, आप शिफ्ट हो गए बड़े आसानी से podcast में, कर नहीं पाते लोग, तो क्या वो स्ट्रेटजीज यूज़ करी कि यार फिटनेस का चैनल एकदम से और सक्सेसफुली शिफ्ट किया आपने, क्या क्या ऐसी चीज़ें करी आप?
स्ट्रैटेजी ये है कि लोगों को आपके फेलियर्स याद नहीं रहते। <laughs> बहुत सारी चीज़ें ट्राई करी, सब कुछ चला नहीं, पर लोगों को ये याद है कि फिटनेस से फैशन में स्विच हुआ, फैशन में से और कुछ हुआ, फिर और कुछ, जब वो सब और कुछ ख़त्म हुआ, फिर लगा कि यार मेरा खुद का दिमाग का कंटेंट अभी ख़त्म हो चुका है, अब या तो मैं बहुत तगड़ा रिसर्च करके कुछ कर सकता हूँ या podcast कर सकता हूँ जो तभी इंडिया में कोई नहीं करता था।
<laughs> अच्छा अच्छा। हम्म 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 हाँ हाँ हाँ
और मैं बहुत ज़्यादा अमेरिकन podcast को कंज्यूम करता था, टिम फेरिस, जो रोगन, ये वो।
हम्म हम्म।
तो हमेशा ये लगा कि इंडिया में podcast की कमी है। बस
तो ये podcast में अगर आप एक्सपेरिमेंट का नहीं सोचते?
अब
हाँ,
यही एक्सपेरिमेंट है।
ये एक्सपेरिमेंट है।
हाँ, टू सम डिग्री, कि जब कोई Nitish Rajput का नाम पढ़ेगा टाइटल पे, थंबनेल पे, तो शायद लोग सोचेंगे कि मैं आपसे बीजेपी वर्सेस कांग्रेस के बारे में पूछ रहा <laughs> वैसे बात कर सकते हैं <laughs> पर जियो पॉलिटिक्स ये सब एक्सपेक्ट करेंगे लोग, पर मुझे बस भक्ति करनी है आपके साथ।
<laughs> अच्छा। हम्म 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 <laughs> हम्म हाँ हम्म। <laughs> मुझे तो अक्षय कुमार की बात याद आ गई। <laughs>
<laughs> देखा podcast आपने?
हम्म।
ओके।
मैंने ये भी देखा, John Abraham वाला भी देखा। हाँ, वो भी दोनों देखे थे।
आ कैसा लगा वो John Abraham वाला?
वो podcast अच्छा था, मतलब चलो ठीक है मेरे बारे में तो बात हुई हुई, लेकिन वैसे भी वो बहुत अच्छा था क्योंकि मैं पहली बार देख रहा था कोई एक एस्टैब्लिश एक्टर जो है वो पान मसाला और इनको सबको क्रिटिसाइज़ कर रहा है बिना सोचे कि यार मेरा जो इकोसिस्टम है उससे डिसएडवांटेज हो सकता है। जनरली जो लोग बात करते हैं या क्रिटिसाइज़ करते हैं कंट्रोवर्सी या जेलस या उसमें करते हैं, तो जॉन तो ऑलरेडी एक सक्सेसफुल एक्टर है, तो जब ऐसा एक्टर आके कोई बोलता है कि यार यार पान मसाला ये नहीं करना चाहिए, यार ये ऐसे नहीं करना चाहिए, ये गलत कर रहे हैं करके, तो वो चीज़ बहुत अच्छी लगी थी। और मेरे लिए पर्सनल उस podcast के अंदर ये था कि एक एक्टर जो ऑलरेडी सक्सेसफुल है, एकदम डिफरेंट स्किल सेट का है और डिफरेंट डोमेन से है, वो बिना झिझक के नाम ले रहा है मेरा। जनरली क्या होता है कि आप अगर मान लो आपने किसी एक का नाम लिया, अरे इसको इसकी तारीफ़ कर रहा है यानी कि कांग्रेस का होगा या बीजेपी का होगा, बिना झिझक के नाम लिया, कहीं कोई कंट्रोवर्सी नहीं, कोई पॉलिटिकल एसोसिएशन नहीं हुआ। मेरे को वहाँ पे कंफर्मेशन मिला कि यार मेरे जो, मेरा जो कंटेंट है उसकी प्लेसमेंट कहाँ पे है, कि लोग कह सकते हैं कि हाँ यार मैं नीतीश का कंटेंट देखता हूँ, उसके बाद भी आप बता नहीं सकते कि ये ये किसकी तरफ है।
हम्म।
तो ये जो चीज़ उसके बाद मैंने रियलाइज़ करी, इससे अब आगे के जो कंटेंट है उसको लेके भी मुझे बहुत ज़्यादा चीज़ें वो मिली।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।